नमस्कार दोस्तों, मैं निशांत एक बार फिर हाजिर हूं आपके सामने एक नया वीडियो लेकर। दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं मेरे पास दो फाउंटेन पेन है। यह है शेफर के नो नॉनसेंस फाउंटेन पेन और 1970s में फाउंटेन पेन आया करते थे, वर्क हॉर्स फाउंटेन पेन थे, स्टूडेंट्स बहुत इसका इस्तेमाल किया करते थे। तो चलिए देखते हैं, ये मैंने दो फाउंटेन पेन मंगाए हैं। जो सेलर हैं वो बहुत ही सिक्योरली फाउंटेन पेन वगैरह भेजते हैं। इस तरह का लकड़ी का बॉक्स होता है जिसमें फाउंटेन पेन वो भेजते हैं। तो देखिए बहुत ही सिक्योरली फाउंटेन पेन आते हैं। छः सौ रुपये का एक फाउंटेन पेन ये पड़ता है। तो देख लेते हैं हमारे फाउंटेन पेन। कई कलर्स में फाउंटेन पेन आपको मिल जाते हैं, जैसे ये मेरे पास है, एक ये ब्लू कलर में है और दूसरा जो फाउंटेन पेन है ये मेरे पास ट्रांसल्यूसेंट प्लास्टिक में है और ग्रीन कलर में ये फाउंटेन पेन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। देख सकते हैं आप किस तरह के फाउंटेन पेन होते हैं ये। और यहाँ पे देखिए आप, ये सॉलिड ब्लू कलर है, ये देखिए, और ऊपर ये क्लिप देख सकते हैं आप, इस तरह की क्लिप आती है। यहाँ पे एंगल आप देखिए और आप आगे की तरफ से ये बिल्कुल एक स्फेयर सा होता है इसके अंदर और ऊपर शेफर लिखा हुआ है, यूएसए लिखा हुआ है क्लिप के ऊपर। पीछे की तरफ एक फिटिंग होती है, फिनियल आप इसको बोल सकते हैं। यहाँ पर एक बैंड होता है कैप के डाउन साइड में और आगे की तरफ एक सिलिंड्रिकल सीधा सा एक बैरल होता है। तो ये आप एक कंप्लीट इसका ओवरलुक देख सकते हैं, किस तरह का आउटलुक है ये आपको यहाँ पर पता चल रहा होगा। ये देखिए ये कैप है, ये ट्रांसल्यूसेंट प्लास्टिक की है। इसमें आप देख सकते हैं ये सेकेंडरी कैप यहाँ पे आपको दिख जाएगी, यहाँ तक है ये सेकेंडरी कैप और ये इंक सूखने से बचाती है, निब को सेफ रखती है। और पीछे की तरफ इसमें से शायद ये पार्ट निकल गया है, फिनियल जो है वो इसमें देख सकते हैं, ट्रांसल्यूसेंट वाली कैप में मुझे नहीं मिला है। और बहुत अच्छी कंडीशन में मैं ये कहूँगा कि बिल्कुल एकदम बिल्कुल नई कंडीशन है, ऐसा नहीं है थोड़े थोड़े से आपको कहीं कहीं पर स्क्रैचेस वगैरह मिल जाएंगे। और ये देखिए जो बैंड है उसके ऊपर भी थोड़े से कोरोजन वगैरह के आपको साइन मिल जाएंगे। तो परफेक्ट कंडीशन नहीं है, लेकिन फिर भी ये फाउंटेन पेन आप देख सकते हैं, इस तरीके के फाउंटेन पेन आपको मिल जाएंगे। सेलर का नंबर मैं नीचे दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं कॉन्टेक्ट करके। इस तरह के फाउंटेन पेन है। तो इनका जो वेट है वो तकरीबन 13.5 ग्राम के लगभग वेट इसका आपको मिल जाता है। हल्के फाउंटेन पेन है। और ये, ये देखिए बैरल, तो मुझे ये ट्रांसल्यूसेंट प्लास्टिक में ज़्यादा अच्छा लगा है, ये ज़्यादा क्लीन और क्लियर प्लास्टिक मुझे लगी है, लेकिन जो आपकी सॉलिड प्लास्टिक है थोड़ी सी भद्दे साइड में है और इसके ऊपर निशान भी आपको ज़्यादा दिखाई पड़ते हैं। अब बात कर लेते हैं हम सेक्शन की। ये देखिए ये सेक्शन है, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं क्लियरली। बहुत ही बेहतरीन सा निब आपको मिल जाता है स्टेनलेस स्टील का। ऊपर लिखा हुआ है Sheaffer registered medium made in USA. पीछे की तरफ आप इसका एक फीड देख सकते हैं, बहुत सारी फिन इसमें रहती हैं। छोटा सेक्शन का यहाँ पे पार्ट जो है, जो आप पकड़ेंगे वो काफ़ी छोटा है। पीछे की तरफ आप एक स्टेनलेस स्टील का प्रोट्रूडिव पार्ट देखेंगे जिसके अंदर आई थिंक फीड, पतली सी फीड अंदर तक जाती है और इसके ऊपर आप कन्वर्टर या फिर कैटरेज लगा सकते हैं। तो ये देखिए मेरे पास दो फीड हैं और दो ही सेक्शन आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे एक मीडियम साइज का है और दूसरा फाइन साइज का निब है। तो दो फाउंटेन पेन मंगाए थे मैंने। हम देखेंगे इनकी थिकनेस वगैरह में क्या डिफरेंस है और दोनों का राइटिंग एक्सपीरियंस भी हम लेने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप दोनों फाउंटेन पेन देख सकते हैं और अब हम इनका राइटिंग सैंपल लेने वाले हैं। एक चीज़ मैं आपको यहाँ दिखाने वाला हूँ कि इसके अंदर जो है ना प्रोप्राइटरी कार्ट्रिज और कन्वर्टर डलते हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे, चूँकि ये प्रोट्रूडेड पार्ट है और इसके अंदर जगह नहीं दी है तो स्पेशल टाइप के ही कन्वर्टर और कार्ट्रिज इसके अंदर डलने वाले हैं। ये देखें यहाँ पे किस तरह का कन्वर्टर इसके अंदर डलेगा और कार्ट्रिज किस तरह की डलेगी। तो इनके लिए मैंने स्पेशली ये देखिए, ये शेफर की मेरे पास कन्वर्टर है, चार सौ पच्चीस रुपये का कन्वर्टर ये मिलता है। और यहाँ पर ये कार्ट्रिज आप देख सकते हैं, ये भी स्पेशल कार्ट्रिज है। यूनिवर्सल कार्ट्रिज भी इसमें फिट हो जाती हैं, लेकिन सिक्योरली यही वाली जो इनकी प्रोप्राइटरी कार्ट्रिज आती हैं यही सिक्योरली इसके अंदर डलने वाली हैं। तो जल्दी से हम जो है इनको निकालते हैं और फिट करते हैं। कन्वर्टर देख लेते हैं किस तरीके का कन्वर्टर है ये। तो ये देखिए कन्वर्टर, ये है शेफर का प्रोप्राइटरी कन्वर्टर। स्मूथ है, चलने में स्मूथ है। एक यहाँ पर ये एक स्टेनलेस स्टील की फिटिंग है, पीछे की तरफ बुश बोल सकते हैं। और आगे की तरफ से देखिए एकदम फ्लैट एंड इसका रहता है और उसमें एक छोटा सा पार्ट रहता है। ये देखिए इस तरह की एक फिटिंग आती है और ये इसमें आई थिंक ये सिक्योरली इसमें फिट होता है, ये मतलब टाइट फिट होता है और सिक्योरली इसमें फिट हो गया है। तो यही एक इसमें आपको देखने वाली चीज़ है कि आप इसमें कोई भी कन्वर्टर इस्तेमाल नहीं कर सकते, केवल और केवल शेफर का ही कन्वर्टर इसमें लगने वाला है। और कार्टेज भी हम दिखा देख लेते हैं, निकालते हैं। ये दो सौ दस की आपकी फाइव कार्ट्रिज आती हैं और इनको भी निकालते हैं हम लोग।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं कार्ट्रिज में भी आप उसी तरीके का एक यहाँ पे होल देख सकते हैं और इसका फ्लैट एंड देख सकते हैं। यही एक इसके अंदर आपको डिफरेंट चीज़ मिलेगी जो कि इसको सिक्योरली फिट करेगी, क्योंकि यहाँ पे भी फ्लैट एंड है पीछे की तरफ, तो इसमें भी एक फ्लैट एंड चाहिए आपको लगाने के लिए। ये जो जा करके इसमें सीधे से इस सरफेस के ऊपर जो फेस है यहाँ पे, दोनों फेस आपस में अच्छे से सिक्योरली फिट हो जाएंगे। तो चलिए अब फिट कर लेते हैं। तो मैं ये लेता हूँ, एक प्रोप्राइटरी कार्ट्रिज लेता हूँ मैं, ये फिट करता हूँ इसके अंदर और यहाँ पे आप देखिए, ये देखिए ये फिट हो गई है, बेहतरीन तरीके से फिट हो गई है। और अभी आप कार्ट्रिज देख सकते हैं और मैं ये हमारा फाउंटेन पेन रेडी हो गया है। अब राइटिंग के लिए थोड़ी देर रखेंगे और फिर हम राइटिंग इसकी करेंगे। दूसरे वाला जो है इसके अंदर मैं लेता हूँ ये जो हमारी कार्ट्रिज आई है फाउंटेन पेन के साथ जो सेलर ने भेजी है, इसको भी ट्राई करते हैं। और ये देखिए ये भी फिट हो गई है, फिट होने में इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं आया। देखिए तो यूनिवर्सल कार्ट्रिज भी फिट होती है, शेफर भी यूनिवर्सल कार्ट्रिज बेचता है, तो इसका मतलब उनके जो यूनिवर्सल कार्ट्रिज हैं वो भी फिट हो जाती हैं, यानी कि कोई भी यूनिवर्सल कार्ट्रिज होगी वो इसके अंदर फिट हो जाएगी। लेकिन थोड़ा सा बस यही है कि सरफेस एरिया कम होने की वजह से ये इधर उधर हिल सकती है, ये गिरने के चांसेस हो सकते हैं, लेकिन फिर भी काम तो आराम से करने वाली है। तो दोनों फाउंटेन पेन हमारे रेडी हो गए हैं और अब एक राइटिंग सैंपल लेते हैं और देखते हैं कि हमारा लिखने के बाद किस तरीका एक एक्सपीरियंस रहता है स्टार्टिंग और कैसे ये फाउंटेन पेन परफॉर्म करते हैं। तो दोस्तों अब राइटिंग सैंपल हम ले लेते हैं। ये मेरे पास फाइन निब का है शेफर का, अब इससे राइटिंग करके देखते हैं। इंक का फ्लो स्टार्ट हो गया है। ये था फाइन निब। अब मीडियम निब का हम सैंपल ले लेते हैं। ये हमारे पास मीडियम निब है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं दोनों सैंपल, ये है शेफर का no nonsense fountain pen fine size और ये मीडियम साइज, दोनों की लिखाई में मेरे हिसाब से जो थिकनेस है लाइन की उसमें ज़्यादा वेरिएशन मुझे नहीं मिलता, बहुत ही मामूली सा डिफरेंस है। और ये डिफरेंस इसलिए भी हो सकता है कि मैंने दोनों इंक डिफरेंट इस्तेमाल की है, इसमें शेफर की ही इंक इस्तेमाल की है और इसमें जो सेलर ने मुझे भेजी थी वो इंक इस्तेमाल की है जो कि थोड़ी सी पतली है, तो इसलिए इसका वाइडर थिकनेस मिल सकता है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा एक एक्सपेरिमेंट किया है, ये मीडियम और ये देखिए ये है मीडियम निब और ये है फाइन निब।
तो ये देखिए, ये मीडियम निब और ये है फाइन निब। तो हल्का सा डिफरेंस आपको डेफिनेटली मिल जाता है फाइन और मीडियम निब में। और अब बात करते हैं इनके लाइट राइटिंग एक्सपीरियंस की। बहुत ही बेमिसाल फाउंटेन पेन है। अगर आप फाउंटेन पेन लवर हैं तो ज़रूर इनका इस्तेमाल करके देखिए। अगर आपको मिल जाते हैं तो ज़रूर खरीदिएगा और इनको इस्तेमाल करिएगा। मेरे हिसाब से बेमिसाल फाउंटेन पेन आपको सेफर की तरफ से मिल जाते हैं। सेफर अपने टाइम में बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही इनोवेटिव कंपनी रही है। पार्कर के साथ ये मतलब ये समझिए कंपटीटर थी दोनों फाउंटेन पेन कंपनीज, सेफर और पार्कर दोनों ने टेक्नोलॉजी को डेवलप करने में फाउंटेन पेन की बहुत ही बड़ा योगदान दिया है। तो मेरी तरफ से दोनों फाउंटेन पेन को थम्स अप है। और अगर आप इन फाउंटेन पेन को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो बेझिझक जाइए और इन फाउंटेन पेन को इस्तेमाल करके देखिए। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मेरे चैनल को सपोर्ट जरूर कीजिएगा। मैं आपके लिए हमेशा ही बहुत ही बेहतरीन से वीडियो लेकर के आता रहूँगा। तो हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।